Good morning everyone. आज कर रहे हैं हम लोग Class-10 maths Nios का चैप्टर 11 Congruence of Triangles, और आज हम कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज 11.2। तो पढ़ते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है triangle ABC is an isosceles triangle. ABC एक आइसोसेलीस ट्रायंगल है such that AB is equals to AC, AB is equals to AC, यानी ये वाली साइड इसके बराबर है। वैसे उसने आइसोसेलीस बोल दिया था, लेकिन उसने बता दिया है कि आप इन दो साइड्स को नहीं बल्कि इन दो साइड्स को इक्वल लेंगे। Okay, side B A is produced to a point D. ये जो बी ए साइड है ये एक पॉइंट डी तक जाती है, मतलब ये साइड इसको आगे बढ़ाया जाता है डी तक इस तरह से, such that A B is equals to A D, यानी ए बी के बराबर हो जाता है ए डी, मतलब इस साइड को इतना ही आगे बढ़ाना है जितनी ये डिस्टेंस है। ठीक है, prove that B C D is a right angle triangle, sorry, so the prove that B C D is a right angle. B C D यानी ये वाला जो एंगल है बी सी डी, मतलब सेंटर पे सी है, तो ये सी वाला जो एंगल है ये राइट एंगल है, मतलब कि ये 90 हमें प्रूव करना है। ओके, तो उसके लिए आइसोसेलीस की प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। ठीक है, देखिए बच्चे, आइसोसेलीस ट्रायंगल कहते हैं एक ऐसे ट्रायंगल को जिसकी दो साइड इक्वल होती है, और जिसकी दो साइड इक्वल होगी उस ट्रायंगल के दो एंगल भी इक्वल होंगे। अगर ये दो साइड इक्वल है तो ये दो एंगल इक्वल होंगे, ये दो नहीं। साइड और उनके अपोजिट एंगल ये आपस में इक्वल होंगे। ठीक है, तो अब उसने कहा है कि ए बी ए सी के बराबर है, ये तो यहाँ पे दे ही दिया है, तो इसका मतलब ये वाला एंगल इसके बराबर होगा। तो अगर मैं इसे कुछ अज्यूम कर लूँ, लेट इसको एक्स बना लेता हूँ, तो ये भी कितना होगा एक्स। भाई ये दोनों एंगल बराबर हैं, तो ये अगर 40 होगा तो ये भी 40 होगा, ये 50 होगा तो ये भी 50 होगा, ये एक्स होगा तो ये भी एक्स होगा। ठीक है, फिर आगे बोलता है हमने बी ए को बढ़ाया डी तक, बी ए को बढ़ाया डी तक और ए बी के बराबर बना दिया ए डी को, यानी ये वाली साइड फिर से इसके बराबर हो गई, तो ये साइड फिर इसके बराबर भी है। अब ध्यान से देखिए आप, ये साइड इसके बराबर भी थी, ये साइड इसके बराबर भी है, तो इसका मतलब ये साइड इसके भी बराबर होगी। जैसे मान लीजिए ये दोनों साइड बराबर थी, तो मैं इसको ले लेता हूँ 4 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर की ये साइड थी तो ये भी 4 की होगी। फिर उसने कहा कि इस साइड को हमने आगे तक बढ़ाया कि ये दोनों भी बराबर हो जाए, तो मतलब ये 4 है तो ये भी 4 होगी।
अब आप देख रहे हैं कि ये साइड भी इस साइड के बराबर हो चुकी है, ये दोनों भी देखो फोर हो चुकी है, तो मतलब ये इसके बराबर है और ये इसके बराबर है, तो मतलब आपस में तीनों ही रिलेटेड है, तो ये तीनों ही आपस में बराबर हो गई। इससे क्या फ़ायदा हुआ कि हमें ये वाला ट्राइंगल जो दिख रहा है आपको, ये वाला डी ए सी वाला जो ट्राइंगल है वो भी आइसोसेलीज मिल गया। कैसे, आप जरा ध्यान से देखिए, ये वाली साइड इसके बराबर हो गई तो इसका मतलब ये एंगल भी इसके बराबर होगा, तो ये कितना हो जाएगा, अगर मैं इसको y मान लेता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता ये x है तो कोई ज़रूरी तो नहीं कि ये भी x होगा। हाँ, हमें ये पता है कि ये दोनों एंगल बराबर होंगे, हम ये नहीं कह रहे कि ये इसके बराबर होगा। साइड इक्वल है इसका मतलब ये नहीं कि एंगल भी इक्वल होगा, बट हाँ ये क्लियर है कि अगर ये आइसोसेलीज है तो दोनों एंगल एक जैसे होंगे, यानी ये y है तो ये भी y होगा, समझे आप। तो कैसे बनाया हमने, ये ये इसके बराबर था और ये इसके भी बराबर था, तो ये दोनों भी आपस में बराबर हो गई, तो ये वाला एंगल इसके बराबर हो गया क्योंकि ये ट्राइंगल आइसोसेलीज हो गया, ठीक है। बस अब हमने क्या करना है, ट्राइंगल का सम वाली प्रॉपर्टी लगानी। तो सबसे पहले जो हमने यहाँ पर जो भी किया है उसको हम मेंशन करेंगे। तो सबसे पहले इन ट्राइंगल ए बी सी, सबसे पहले मैं ए बी सी वाले ट्राइंगल की बात कर रहा हूँ। एंगल इसको ए बी सी कहेंगे, एंगल ए बी सी, मैं इस एंगल की बात कर रहा हूँ। एंगल ए बी सी होगा ए सी बी के, इस वाले एंगल के, ए सी बी के, और लिख देंगे कॉस क्या है, ये आइसोसेलीज एंगल है, आइसोसेलीज ट्राइंगल के एंगल है ये, ओके ठीक है। तो हमने उसे मान लिया इज इक्वल्स टू एक्स। दूसरा, in triangle D A C, D A C में आप देखेंगे ये वाली साइड जो है हम कहेंगे A B is equals to A D and A B is also equals to A C. A B A D के भी बराबर है, ए बी ए सी के भी बराबर है। तो अगर आप देखें कि ए बी ए डी के बराबर है और ए बी ही ए सी के बराबर है, so that A D is equals to A C. आप इसको फर्स्ट इसको सेकंड बना लें तो ए डी किसके बराबर हो जाएगा, ए सी के बराबर हो जाएगा, ठीक है। ए डी ए सी के बराबर हो गया तो हमने कह दिया कि एक आइसोसेलीज ट्रायंगल है, so that triangle A D C is a isosceles triangle. तो हम कहेंगे ये आइसोसेलीज है तो angle A D C, angle A D C is equal to angle A C D, angle A C D के बराबर होगा। और वो हमने क्या अज्यूम कर लिया, वाई। तो जो जो हमने यहाँ पे किया था वो हमने मेंशन कर दिया कि हमने इसको जो एक्स और वाई लिया है ये क्यों लिया है, ठीक है। अब आपको क्या करना है, इसमें ट्राइंगल वाली प्रॉपर्टी लगानी है। क्या, देखिए अब आप इस पूरे ट्राइंगल को देखिए, In triangle D B C, D B C को एक साथ देखिए, ये पूरा ट्राइंगल, इसमें कितने एंगल है। अब मैं इसको बीच वाली लाइन को इसको हटा देता हूँ और आपको केवल ये वाला ट्राइंगल बना के दिखाता हूँ। देखो ये तो हो गया क्या, एक्स, ये हो गया वाई, और ये वाला एंगल हो गया, देखिए यहाँ पे से ये था ये वाई और यहाँ पे से था ये एक्स, तो ये पूरा पूरा एंगल कितना हो गया, एक्स प्लस वाई हो गया, हो गया कि नहीं, देखिए ये एक्स प्लस वाई हो गया। तो हमें ये, ये वाला 90 प्रूफ करना है, ये वाला ना, तो आप देखिए जरा, इन ट्राइंगल डी बी सी में हम कहेंगे angle D B C, D B C plus angle B D C plus angle B D C plus angle B C D, B C D is equals to 180। कैसे, ट्राइंगल के तीनों एंगल का सम कितना होता है 180, तो ये पूरा, ये पूरा और ये पूरा, तीनों को मिलाकर 180 आना चाहिए। ये कैसे बटा हुआ है उसको छोड़े आप, लेकिन आप ये समझिए कि ये पूरा जो भी होगा इन तीनों को मिलाकर तो 180 ही आना है। तो हमने ये यहाँ पे लिख दिया कि 180 आएगा। अब आप देखिए D B C, D B C ये वाला एंगल कितना है X, B D C, B D C ये वाला एंगल कितना है Y, B C D, B C D कितना है एक्स प्लस वाई। ये, ये जो सी वाला एंगल है ये एक्स और वाई दोनों को मिलाकर है ना, तो इज इक्वल्स टू कितना हो जाएगा 180। अब आप देखिए कितना हो गया यहाँ पे two X plus two Y is equals to 180। मैं यहाँ पे से 2 को कॉमन ले लूँगा तो यहाँ बचेगा X plus Y is equals to 180। 2 से ही जाएगा कितना 90 टाइम्स, तो X plus Y is equals to कितना आ जाएगा 90। और देखिए यही हमें प्रूव करना था, एक्स प्लस वाई कौन सा वाला एंगल था, is equals to angle B C D. X plus Y तो बी सी डी था, बी सी डी को ही तो हम एक्स प्लस वाई कह रहे थे। आप इन दोनों को भी कह सकते हैं कि ये दोनों का सम भी 90 है, लेकिन इन दोनों का सम भी 90 होगा तो ये बचा हुआ भी 90 होगा। सो that हम कहेंगे triangle, sorry, angle B C D is a right angle. ये हमें प्रूव करना था। ओके, अब इसको ओवरव्यू समझिए आप, एक हल्का सा ओवरव्यू कीजिए इसके। क्या करें हमने, ये दोनों एंगल इक्वल हैं क्योंकि ये, अ, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल था, फिर ये साइड इसके बराबर थी तो ये दोनों भी इक्वल हो गए, तो इसको हमने एक्स एक्स ले लिया, इसको वाई वाई ले लिया। हमने बोला इन सब का सम मिलाकर कितना आना चाहिए, 180 आना चाहिए, तो हमने कर दिया X plus X plus Y plus Y is equals to 180। तो हमने ये किया है, दोनों को सम किया, सॉल्व किया, ये आ गया कितना 90। और जैसे ये 90 आ गया तो मतलब ये राइट एंगल होता है, 90 को राइट एंगल कहते हैं। ओके, तो ये हो गया Question-4 हमारा कंप्लीट। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ।
क्वेश्चन कह रहा है इन फिगर 11.35, ये वाला जो फिगर है, D is the mid point, ये वाला मिड पॉइंट है ऑफ बी सी, इस वाली साइड का, ठीक है। फिर बोलता है and perpendicular D F and D E, D F और डी ई ये परपेंडिकुलर है to side A B and A C respectively, side A B और ए सी पर, यानी यहाँ पर परपेंडिकुलर है, आर इक्वल इन लेंथ, जो कि लेंथ में इक्वल है, मतलब ये जो डी एफ है ये डी ई के बराबर है। आपको प्रूफ करना है कि ए बी सी एक आइसोसेलीस ट्रायंगल होगा, यानी ये जो बड़ा वाला ट्रायंगल है ये आइसोसेलीस होगा, ठीक है। करते हैं इसको सॉल्व। देखिए बच्चे, आप इसको देखिए, उसने कहा है क्वेश्चन में ये मिड पॉइंट है डी, अगर ये मिड पॉइंट है तो मतलब ये इस पूरी साइड के बिल्कुल बीचों बीच होगा, और बीचों बीच होने का मतलब है कि इधर और इधर दोनों बराबर होंगी साइड, ठीक है। मैं यहाँ से इसको ड्रॉ कर देता हूँ, ये हो जाएगा एफ, ये हो जाएगा ई, ये डी हो जाएगा बी और ये सी और ये ए। अब ये बिल्कुल सेंटर पॉइंट है तो मतलब बी डी किसके बराबर हो जाएगा, डी सी के। अभी हम रफ कर रहे हैं फिर इसको फेयर करेंगे। बी डी किसके बराबर हो जाएगा, डी सी के, ठीक है। ये एंगल 90 दिया था, ये वाला, ये 90 है, तो ये नहीं, ये एक राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। आप देखिए जरा ध्यान से, ये वाला और ये वाला, ये राइट एंगल ट्रायंगल हो गया, और इसके सामने वाली साइड हाइपोटेन्यूज होती है, आपको पता है जहाँ पे राइट एंगल होता है उसके ठीक सामने हाइपोटेन्यूज होता है, तो मतलब ये वाली साइड हाइपोटेन्यूज होगी। ये केवल आपको प्रॉपर्टी लगाने के लिए बता रहा हूँ मैं कि इसमें कौन सी प्रॉपर्टी लगी है। देखिए ये बी डी डी सी के बराबर हो गया। हम अभी इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, B D F, B D F D C E, इन दोनों ट्रायंगल्स की बात कर रहे हैं हम लोग। ये, ये एफ बी डी है और ये ई डी सी है। मैं इन दोनों ट्रायंगल्स की बात कर रहा हूँ, इन दोनों की। तो इसमें ये वाली साइड तो इसके बराबर आ गई, यानी हाइपोटेन्यूज इक्वल आ गई। दूसरा आप देखिए ये दोनों राइट एंगल है, तो एंगल एफ जो है वो एंगल ई के बराबर है जो कि 90 है। दूसरा आप देखिए उसने बोला था ये दोनों साइड भी इक्वल है, यानी कि एफ डी किसके बराबर है, डी ई के बराबर है। तो आप देख रहे हैं ये तो राइट हाइपोटेन्यूज और साइड वाला रूल लग गया, R H S, right hypotenuse side. तो ये दोनों ट्रायंगल क्या हो गए, कॉन्ग्रेंट हो गए। तो एफ बी डी जो हो गया कॉन्ग्रेंट हो गया किसके, ई डी सी के। और जैसे ये कॉन्ग्रेंट हुआ यानी इनके कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट भी इक्वल हो गए। तो कॉरस्पॉन्डिंग पार्ट कौन सा है, यानी एंगल बी बराबर किसके होगा, एंगल सी के। सी पी सी टी बोलेंगे आप उसको, सी पी सी टी मतलब congruent, corresponding part of congruent triangle, corresponding parts of congruent triangle. यानी कि ये तो इसका पेयर है, जब ये दोनों कॉन्ग्रेंट हो गए, एक जैसे हो गए, तो ये वाला इसका पेयर हो गया, ये वाला इसका पेयर हो गया, ये वाला एंगल इसका पेयर हो गया। तो मतलब बी वाला एंगल किसके बराबर हो गया, सी के। अब इस बी और सी वाले एंगल को देखिए, ये तो इस ट्रायंगल के भी एंगल है, ये केवल इस छोटे वाले ट्रायंगल के लिए नहीं है, यही एंगल तो इस बड़े वाले ट्रायंगल के लिए भी है। अब इनको भूल जाइए आप, इन दोनों को छोटे ट्रायंगल्स को भूल जाइए, तो आप इसको बड़े लार्ज व्यू में देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये तो, अगर मैं इसको ऐसे बनाऊं तो ये बी और ये सी एंगल तो इस बड़े वाले ट्रायंगल के लिए, और जैसी दो एंगल इक्वल हुए, अभी अभी हमने बात करी थी, अगर दो एंगल इक्वल हैं वो तभी होंगे जब उनके आमने सामने की साइड भी इक्वल होंगी, और साइड इक्वल हो गई तो मतलब वो आइसोसेलीस ट्रायंगल हो गया। बात समझ में आ गई? जैसी एंगल इक्वल हुए वैसी वो आइसोसेलीस हो गया। तो बस यही हमने करना है इसको, ठीक है। तो हम करेंगे सबसे पहले इन दोनों छोटे ट्रायंगल्स की बात। तो अब करते हैं इसको फिर, in triangle F B D and triangle F B D किया E C D, E C D, E C D. Given क्या क्या है हमें? हमें गिवन है angle F is equals to angle E is equals to 90 degree. दूसरा एफ डी जो है वो ई डी के बराबर है, ये भी गिवन है। तीसरा बी डी किसके बराबर है? डी सी के बराबर है, because D is mid point, ये भी गिवन था, ये मिड पॉइंट है। बस ये हो गया राइट, ये हो गई हाइपोटेन्यूज और ये हो गई साइड, सॉरी ये साइड थी, ये साइड थी और ये हाइपोटेन्यूज था, ये आपको पता है क्योंकि हाइपोटेन्यूज होती है राइट एंगल के ठीक सामने वाली। तो हम बोलेंगे so that triangle F B D is congruent to triangle E C D, और हम कहेंगे angle B is equals to angle C by C P C T. अच्छा ये तो हमने लिखा ही नहीं, बाय आर एच एस। ये आर एच एस से क्या हो जाएगा? ये कॉन्ग्रुएंट हो जाएगा। आर एच एस से कॉन्ग्रुएंट हो गया। फिर हमने लिख दिया एंगल बी किसके बराबर है? एंगल बी एंगल सी के बराबर है। और जैसे ही वो दोनों बराबर आए तो हम कहेंगे angle B is equals to angle C, so that side opposite to equal angle are also equal, so that A B is equals to A C. क्या बोलेंगे हम लोग? Side opposite to equal angles. और ए बी बराबर ए सी है, हम कहेंगे इसलिए ट्रायंगल ए बी सी क्या हो जाएगा? आइसोसेलीस ट्रायंगल। इसलिए ट्रायंगल ए बी सी क्या हो जाएगा? आइसोसेलीस ट्रायंगल हो जाएगा, क्योंकि ए बी किसके बराबर आ गई? ए सी के बराबर। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन फिफ्थ भी कंप्लीट। करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ।
पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन कह रहा है P Q is equals to P R, P Q जो है वो पी आर के इक्वल है। Q S and R T are the angle bisector, Q S और आर टी एंगल बाइसेक्टर है of angle Q and angle R. Angle Q और एंगल आर के ये एंगल बाइसेक्टर है। एंगल बाइसेक्टर का मतलब होता है कि एंगल को दो बराबर हिस्सों में बांट देना। तो जैसे ये वाला क्यू वाला एंगल है ना, तो जैसे मान लीजिए ये वाला एंगल बाइसेक्टर का मतलब हो गया, जैसे ये एंगल है सिक्सटी का, पूरा का पूरा सिक्सटी था, तो ये लाइन आई और इस लाइन ने इसको थर्टी थर्टी पे बांट दिया, इसको कहते हैं एंगल का बाइसेक्टर है ये। वैसे ये भी कुछ रहा होगा तो इसको दो बराबर हिस्सों में बांट दिया, ये इसका एंगल बाइसेक्टर है। तो एंगल कौन सा वाला है, ये वाला, और बाइसेक्टर कौन है, ये वाला। तो ये एंगल हो गया, ये इसका बाइसेक्टर हो गया। तो वो बोल रहे हैं ये क्यू और आर एंगल को बांट देते हैं, कौन से, ये साइड और ये साइड। तो ये साइड हो गई एस क्यू, तो एस क्यू ने किसको काटा है, क्यू वाले एंगल को, और टी आर ने किसको बांटा है, आर वाले एंगल को, और दो बराबर हिस्सों में बांटा है। ऐसा नहीं हो रहा कि कम ज़्यादा, बिल्कुल बराबर बांटा है, इसलिए बाइसेक्टर हो गया। बोला prove that Q S is equals to R T, Q S जो है वो आर टी के बराबर है, ये आपको प्रूव करना है। अब देखिए, अगर क्यू एस और आर टी को इक्वल होना है तो एक हम कर सकते हैं तरीका इस्तेमाल कि हम इन साइड से जुड़े हुए ट्रायंगल्स को ना कॉन्ग्रुएंट कर देते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको ये बोले कोई कि आपको ये साइड इक्वल दिखानी है, तो एक तरीका तो ये कि आपको इन दोनों ट्रायंगल्स को आप ना कॉन्ग्रुएंट कर दें। हम कॉन्ग्रुएंसी वाला चैप्टर पढ़ रहे हैं तो यही सबसे सही इसका सॉल्यूशन होगा कि आप इन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कर दें, तो ये साइड इसके बराबर हो जाएगी, ये इसके बराबर हो जाएगी और ये इसके बराबर हो जाएगी, एंगल एंगल आपस में ये सब आपस में बराबर हो जाएंगे। तो वही हम कर रहे हैं, हमें क्यू एस को आर टी के बराबर दिखाना है। तो मैं सोच रहा हूँ कि इस साइड से जुड़ा हुआ जो ट्राइंगल होगा, अब इस साइड से कौन सा ट्राइंगल जुड़ रहा है जरा ध्यान से देखिए आप, इस साइड से दो ट्राइंगल बन रहे हैं, एक तो ये वाला, ये दिख रहा है आपको, ये ये साइड इस वाले ट्राइंगल को भी बना रही है और यही साइड इस वाले ट्राइंगल को भी बना रही है, ये दिख रहा है आपको, ये वाला। वैसे ही ये वाली साइड इस ट्राइंगल को भी बना रही है और इस ट्राइंगल को बना रही है। तो जो आपकी इच्छा है, आप चाहे ऊपर वाले ट्राइंगल लें या नीचे वाले ट्राइंगल लें, आप उन दोनों को कॉन्ग्रुएंट कर दीजिए। मतलब कि जो ऊपर वाला ट्राइंगल दिख रहा है आपको, ये वाला, ये दो, इनको कॉन्ग्रुएंट कर दीजिए तो ये साइड इसके बराबर हो जाएगी सी पी सी टी से। ओके, तो करते हैं हम लोग इसको, शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अब देखिए, अब जब हम कॉन्ग्रुएंट कर रहे हैं ना बच्चे, तो कॉन्ग्रुएंटली हमें पता है तीन रूल होने चाहिए हमारे पास, या तीन पैरामीटर्स में हम उनको इक्वल प्रूफ करते हैं कि उनकी साइड इक्वल है, एंगल इक्वल है या साइड इक्वल है। तो तीन पैरामीटर हमें चाहिए होते हैं। आप जरा देखिए इस वाले को, एस क्यू और टी आर कौन से वाले ट्राइंगल से जुड़े हुए हैं? पी क्यू एस। और टी आर किससे जुड़े हुए हैं? पी टी आर से। देखिए मैं इसको अलग अलग बना लेता हूँ, ये आपको दिख रहा है ऐसे, ये देखिए एक ट्रायंगल तो ये हो गया पी एस क्यू और दूसरा ट्रायंगल हो गया ये वाला, ये, ये हो गया पी टी आर। ये दो ट्रायंगल्स को कॉन्ग्रेंट कर देते हैं हम लोग, तो एस क्यू बराबर टी आर आ जाएगा सी पी सी टी से। तो आप ये वाला एंगल देखिए, ये वाला एंगल, ये तो दोनों के लिए एक जैसा है, इक्वल है, क्योंकि ये वाला एंगल इस वाले ट्रायंगल का भी है, इस वाले का भी। दूसरा उसने बोला था पी क्यू पी आर के बराबर है, पी क्यू पी आर के बराबर है। तो दो चीज़ें मिल गई हमें, एक तो एंगल मिल गया और एक साइड मिल गया। अब आपको एक पेयर और चाहिए, या तो आप एंगल ले लीजिए एक और, अगर आपको मिलता है तो एक एंगल और बता दीजिए, या एक साइड और चाहिए हमें, या तो एक साइड या एक एंगल, इन दोनों में से एक हमें चाहिए। बस हम उसी को निकालने के लिए ये सारा सॉल्यूशन कर रहे हैं, समझे आप। यानी एक एंगल और एक साइड तो क्वेश्चन ने पहले ही हमें दे दिया था। हमारी कॉन्ग्रुएंसी के को प्रूफ करने के लिए जो पैरामीटर्स चाहिए उसमें से दो तो हमारे पास पहले से थे, क्वेश्चन में थे। हमें एक तीसरा पैरामीटर चाहिए जो हमें खुद बनाना पड़ेगा। वो क्या हो सकता है? वो या तो एंगल हो सकता है या वो साइड हो सकता है, ठीक है। तो अब आप देखिए जरा, इसमें उसने यहाँ पर बोला था कि ये एंगल बाइसेक्टर है, ये भी एंगल बाइसेक्टर है, ये दोनों एंगल इक्वल है, ये बोला नहीं है, साइड इक्वल बोली थी तो एंगल भी इक्वल होंगे। तो यहाँ से हम एंगल को इक्वल कर सकते हैं। कैसे? आप देखिए, पहले रफ आइडिया ले लेते हैं। आप देखिए उसने कहा था इस ट्रायंगल में, ये जो ट्रायंगल है, ट्रायंगल का नाम है पी क्यू आर, इस ट्रायंगल में उसने कहा था ये वाली साइड इस वाली साइड के बराबर है, तब तो ये आइसोसेलेस ट्रायंगल हो गया, तो मतलब ये जो क्यू एंगल है ये आर के बराबर हो जाएगा, होगा कि नहीं भाई? ट्रायंगल आइसोसेलेस है तो ये साइड इसके बराबर हो जाएगी, तो ये एंगल भी इसके बराबर हो जाएगा। फिर उसने बोला ये बाइसेक्टर आया, तो मतलब अगर, चलो पहले समझ लेते, अगर ये सिक्सटी था तो ये भी सिक्सटी होगा, वो ऐसा कह रहा था, ठीक है। फिर ये बाइसेक्टर आया तो इसने इसको थर्टी थर्टी पे डिवाइड कर दिया। इधर से भी एक बाइसेक्टर आया तो इसको भी तो वो थर्टी पे और थर्टी पे डिवाइड करेगा। अब आप जरा ध्यान से देखिए, यही तो हमें चाहिए था। इस वाले ट्रायंगल का हिस्सा है कि नहीं, ये थर्टी, देखिए इस वाले का ये वाला एंगल है कि नहीं, ये वाला, ये छोटा वाला एंगल ये है, और इस वाले से देखिए ये छोटा वाला एंगल ये वाला है, तो ये दो एंगल भी हमें इक्वल मिल गए। देखो थर्टी थर्टी दोनों है कि नहीं इक्वल, तो बस एक एंगल और एक साइड हमारे पास पहले से थी, एक एंगल हमें और मिल गया, तो साइड साइड ओ angle side angle, angle side angle से हम इसे क्या कर देंगे, कॉन्ग्रुएंट प्रूफ कर देंगे बस। तो सारी कहानी जो है, जो सारा सॉल्यूशन है हमारा, वो किसके लिए, इस एंगल को निकालने के लिए, इस एंगल को इक्वल करने के लिए, ठीक है। तो करते हैं हम लोग सॉल्यूशन शुरू करते हैं इसका। सबसे पहले हम करेंगे इसको, हम बात कर रहे हैं किस पे, ट्राइंगल पी क्यू आर और पी टी आर की। हम बात कर रहे हैं किसकी? सबसे पहले इस बड़े वाले ट्राइंगल को ले लेते हैं हम लोग। इन ट्राइंगल पी क्यू आर ये हमें दिया था, हमें कहा गया था P Q is equals to P R, तो एंगल क्यू बराबर होगा एंगल आर के, एंगल क्यू एंगल आर के बराबर होगा, क्योंकि ये आइसोसेलीज ट्राइंगल की प्रॉपर्टीज है। आइसोसेलीज ट्राइंगल था क्योंकि पी क्यू पी आर के बराबर था, दो साइड इक्वल तो दो एंगल भी इक्वल, ठीक है। फिर अब आप देखिए बच्चे एक चीज़ और है, अब जैसे हम आगे करेंगे तो मैं इसको P Q S S Q R बोलूँगा तो ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा, समझने में थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, इनको नंबर्स दे देता हूँ। मैं इसको बोल देता हूँ एंगल वन, इसको बोल देता हूँ एंगल टू, इसको बोल देता हूँ एंगल थ्री और इसको बोल देता हूँ एंगल फोर। ओके, तो एंगल क्यू के लिए देखिए आप, एंगल क्यू को हम बोलेंगे, एंगल क्यू को क्या हम ऐसा कह सकते हैं एंगल वन प्लस एंगल टू, और आर को हम कह सकते हैं एंगल थ्री प्लस एंगल फोर कह सकते हैं। कैसे? क्योंकि ये वाला एंगल दो हिस्सों में टूट गया था। किसने तोड़ा था इसको, किसने काटा था इसको दो बराबर हिस्सों में? एस क्यू ने, और इसको टी आर ने काटा था। तो हमने इसको दो हिस्सों में मेंशन कर दिया अलग अलग। बन ये अभी भी क्यू ही रहा है, ये आर ही रहा है, ठीक है। आगे चलते हैं। अब इस ट्रायंगल पे देखिए आप, उसने कहा था ये बाइसेक्ट करता है। बाइसेक्ट करता है मतलब एंगल वन एंगल टू के बराबर है एंड एंगल थ्री एंगल फोर के बराबर है। क्यों? बाइसेक्टेड बाय, किसने बाइसेक्ट किया इसको? बाइसेक्टर्स। इनको बाइसेक्टर्स ने, कौन कौन से bisector? S Q and T R respectively. यानी कि इन दोनों एंगल्स को, इस वाले को और इस वाले को, इस वाली साइड ने और इस वाली साइड ने बांटा तो है ही है, साथ में बराबर भी बांटा है। तो मतलब ये वाला जो एंगल है ये इसके बराबर होगा और ये वाला एंगल इसके बराबर होगा। अब देखिए ये वैल्यू को हमने यहाँ पे रखना है अपने हिसाब से। हमें इस एंगल की बात करनी है, ये थ्री और वन और थ्री की, तो मैं एंगल वन की जगह पे रख दूंगा, मुझे वन चाहिए और थ्री चाहिए, मतलब वन और थ्री ये कहीं नहीं जाएंगे, इनको बदलना पड़ेगा। तो टू को मैं रख दूंगा एंगल वन, क्या रख दूंगा? एंगल वन, और इसको भी रख दूंगा थ्री हमें चाहिए तो एंगल फोर को रख दूंगा मैं किसके बराबर? एंगल थ्री के बराबर, क्योंकि हमने बोला ना थ्री फोर के बराबर, यानी कि फोर की जगह पे मैं थ्री लिख सकता हूँ, एंगल वन टू के बराबर यानी टू की जगह पे मैं वन लिख सकता हूँ। तो ये हो गया एंगल वन और एंगल वन कितने हो गए? दो हो गए एंगल वन के। एंगल थ्री और एंगल थ्री कितने हो गए? दो हो गए एंगल थ्री के भी। भाई three plus three twice of angle three, two से टू कैंसिल हो गया, एंगल वन बराबर आ गया एंगल थ्री के। ये बन गई हमारी एक इक्वेशन वन, इसको बना लेते हैं। एंगल किसके बराबर आ गया? देखिए एंगल वन किसके बराबर आ गया? थ्री के बराबर आ गया। बस यही तो हमें चाहिए था। अब हम करेंगे इस ट्रायंगल की बात। हम कहेंगे इन ट्रायंगल, कौन सा ट्रायंगल है ये? ट्रायंगल की पी क्यू एस, In triangle P Q S and triangle P T R, P T R, इस वाले ट्रायंगल में हम कहेंगे एंगल पी बराबर एंगल पी के, यह है कॉमन, एंगल पी जो है वो एंगल पी के बराबर है। फिर दूसरा हम क्या करेंगे, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल, इसको हमने एंगल वन बोला था, P Q S, P Q S किसके बराबर है, पी आर टी के बराबर है। P R T, P R T को ही हमने एंगल थ्री बोला था, याद होगा आपको, अभी अभी हमने प्रूफ किया था ना, one is equals to three. ये देखिए वन किसके बराबर है, थ्री के बराबर, वन किसके बराबर है, थ्री के बराबर, और थ्री वाला एंगल का नाम है पी आर टी और वन का नाम है पी क्यू एस, तो P Q S P R T के बराबर है। तो दो चीज़ें हो गई। तीसरा उसने क्या बोला था, पी क्यू जो है वो पी आर के बराबर है, ये हमें गिवन था। तो बस ये दोनों ट्राइंगल्स के लिए हमें तीन पैरामीटर्स मिल चुके हैं, सो that हम कहेंगे triangle P Q S is congruent to triangle P T R by किससे, एंगल साइड एंगल से, एंगल साइड एंगल से, यानी इसमें एक साइड है और दो एंगल है, एक ये वाला एंगल एक ये वाला एंगल, एंगल साइड एंगल से कॉन्ग्रुएंट हो गए। अब जैसे ये कॉन्ग्रुएंट हुए तो हमने कह दिया एस क्यू बराबर हो जाएगा, एस क्यू बराबर हो जाएगा, एस क्यू किसके बराबर हो जाएगा, टी आर के बराबर हो जाएगा बाय सी पी सी टी। इससे समझ रहे हैं आप, एस क्यू और टी आर ये किस वाले ट्रायंगल का पार्ट थे, इसी का तो पार्ट थे, वो जो हमने ये वाले जो हमने अलग अलग बनाया था ना ऊपर यहाँ पर, ये वाला पी क्यू और ये वाला पी टी आर वाला, इसके तो पार्ट है, ये देखिए ये वाला। तो इस ट्रायंगल में हमें ये एंगल मिल चुका था, ये साइड हमें दी जा चुकी थी, ये हमने प्रूफ किया, तो ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए, तो सी पी सी टी से ये भी इक्वल हो गए। ओके ठीक है, तो ये हो गया क्वेश्चन सिक्स भी हमारा कंप्लीट। करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। क्वेश्चन कह रहा है P Q R and triangle S Q R, P Q R और ट्राइंगल एस क्यू आर ये दोनों आइसोसेलेस ट्राइंगल्स हैं। यानी पी क्यू आर में आपको ये दिख भी रहा होगा, ये इन्होंने इन दोनों साइड्स पर एक सिंबल बनाए हैं, ये दोनों का मतलब है कि इन दोनों को वो इक्वल बता रहे हैं, इसलिए सेम सिंबल बना दिए। इन दोनों को इक्वल बता रहे हैं इसलिए इन पर एक अलग से सिंबल बना दिए। फिर बोलता है ऑन द सेम बेस, इनका बेस सेम है क्यू आर, इस बेस से ही ये वाला भी बन रहा है, इसी बेस से ये वाला बन रहा है। बोला prove that angle P Q S, P Q S यानी इस वाले एंगल की बात कर रहा है, ये वाला एंगल पी आर एस इस वाले एंगल के बराबर है। ठीक है, क्या करते हैं, ये वाला एंगल इसके बराबर है, कैसे, अगर मैं इसमें से एक लाइन ऐसे ड्रॉ कर दूं, दिख रहा है आपको ये वाला, तो ये दो ट्राइंगल बन जाएंगे, कौन से, पी क्यू एस और पी आर एस। इनको हमने अगर कॉन्ग्रेंट कर दिया तो ये वाला एंगल इसके इक्वल हो जाएगा सी पी सी टी से, समझे आप। जैसे इसको हम यहाँ पे बनाए, अगर ये आइसोसेलीस ट्राइंगल था, ये नीचे वाला भी आइसोसेलीस ट्राइंगल था, मैंने यहाँ से लाइन ड्रॉ कर दी, तो ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल इनको हमने कॉन्ग्रेंट करना है। जैसे ये कॉन्ग्रेंट होगा ये दोनों एंगल सी पी सी टी से इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो कैसे होंगे कॉन्ग्रेंट, देखिए ये वाली साइड इसके बराबर है, आप इन दोनों ट्राइंगल्स पे फोकस कीजिए, एक इस वाले पे और एक इस वाले पे। ये वाली साइड इसके बराबर है, ये वाली साइड इसके बराबर है, और ये साइड तो दोनों के लिए कॉमन है, तो एस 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 से ये दोनों कॉन्ग्रेंट हो गए। ये तो बहुत सिंपल था, देख रहे हैं आप, एस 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 से कॉन्ग्रेंट हो गए तो ये सी पी सी टी से इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो हम शुरू करते हैं सीधा, इसको हम करेंगे सबसे पहले in triangle P Q R and Q S R, P Q R और Q S R, P Q R और क्यू एस आर में उसने कहा कि पी क्यू जो है वो किसके बराबर है, पी आर के बराबर है, और क्यू एस जो है वो एस आर के बराबर है, क्यू एस जो है वो एस आर के बराबर है, आइसोसेलीस है ये, ठीक है। अब हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे, हम करेंगे construct a line from P to S. P से लेकर एस तक हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे। जैसे ही हमने लाइन ड्रॉ करी वो ट्राइंगल कुछ ऐसा बन गया, ये दोनों कॉन्ग्रेंट थे, सॉरी आइसोसेलीस थे, ये भी आइसोसेलीस था, तो हमने ये लाइन ड्रॉ करी। अब हम बात कर रहे हैं पी क्यू आर एस की। अब हम बात कर रहे हैं कौन से triangle, P Q S, in triangle P Q S and triangle P R S, P R S में हम बात कर रहे हैं। हमने कहा क्वेश्चन ने हमें दिया था पी क्यू पी आर के बराबर है, P Q is equals to P R, ये गिवन है, सीधा गिवन लिख दीजिए। क्यू एस बराबर हो गया एस आर के, ये भी गिवन है, और पी एस बराबर है पी एस, ये कॉमन है, ये हमने खुद से कंस्ट्रक्ट करी है कॉमन। तो साइड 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 से हम कहेंगे P Q S is congruent to triangle P R S, और जैसे ही कॉन्ग्रेंट होंगे हम कहेंगे angle Q is equals to angle R by C P C T. और यही हमें प्रूव करने के लिए कहा था कि पी क्यू एस को पी आर एस के बराबर बताइए। तो ये वाला एंगल को जिसको मैंने क्यू कहा है, मैं इसको पी क्यू एस भी कह सकता हूँ, एंगल पी क्यू एस, और आर को कह सकता हूँ P R S, angle P R S, hence proved.
ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन सेवन्थ भी कंप्लीट। करते हैं क्वेश्चन नंबर एट, करते हैं क्वेश्चन नंबर एट। देखिए क्वेश्चन कह रहा है in triangle A B C A B is equals to A C, A B जो है वो ए सी के बराबर है। बोल रहा है P is a point in such in the interior of the triangle, P इस ट्राइंगल के इंटीरियर में एक ऐसा पॉइंट है such that A B P angle, कौन सा वाला एंगल, ए बी पी, यानी ये वाला छोटा सा जो एंगल है वो ए सी पी के, यानी इस छोटे से एंगल के बराबर है। बोल रहा है prove that A P bisect angle B A C. वो बोल रहा है ये जो ए पी वाली साइड है ना, ये angle B A C, B A C, इसको ऐसे भी कह सकता था, इस पूरे एंगल को वो बाइसेक्ट कर रही है, ये आपको प्रूव करना है। तो आप देखिए अगर ये इसको बाइसेक्ट कर रही होगी तो इसका मतलब ये होगा कि ये दोनों एंगल इक्वल होने चाहिए। भाई ये लाइन है, इसने इस बड़े एंगल को डिवाइड कर दिया तो ये दोनों एंगल इक्वल होने चाहिए, और ये दोनों एंगल इक्वल होंगे वो हम कॉन्ग्रुएंसी से प्रूफ करेंगे। अगर हमने इन दोनों ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट कर दिया, आप देख रहे हैं ये वाला जो ट्रायंगल है ये एंगल इसका पार्ट है इस ट्रायंगल का, और ये छोटा वाला एंगल इस ट्रायंगल का पार्ट है। तो अगर ये दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए तो सी पी सी टी से ये एंगल इक्वल हो जाएंगे, और जैसे इक्वल हो जाएंगे बस फिर हम कह देंगे कि इसी ने करा है इन दोनों को इक्वल, बांटा तो इसी ने, तो इक्वल भी इसी ने बांटा होगा। जब इसको डिवाइड करने वाली ही लाइन यही है तो इक्वल भी डिवाइड किया तो ये इसका बाइसेक्टर होगा, यही हमने बोला है। तो हमने क्या करना है, इसको असल में कॉन्ग्रुएंट प्रूफ करना है। कैसे करेंगे आप देखो, उसने कहा ए बी ए सी के बराबर है, ये वाली साइड इसके बराबर है, एक पैरामीटर तो दे दिया। वो बोल रहा है A B P A C P के बराबर है, ये छोटा एंगल आपको दिख रहा है, ये छोटा एंगल, ये दोनों भी उसने इक्वल दे दिया है, ये दो पैरामीटर कंप्लीट हो गए। तीसरा एक साइड हमें और चाहिए था। आप देखें जो ये वाली लाइन है ए पी, ये आप देख रहे हो, इस ए पी से ये वाला ट्रायंगल भी बन रहा है और इसी ए पी से ये वाला ट्रायंगल भी बन रहा है, तो ये कॉमन आ गई कि नहीं ये, तो बस यही तीन पैरामीटर चाहिए थे वो हमें मिल गया, side side angle, side side angle से ये वो हो जाएगा, दोनों कॉन्ग्रुएंट हो जाएंगे। तो हम यहाँ पे करेंगे इसको सबसे पहले in triangle A B P and triangle A C P, A C P, मैं इन दोनों ट्रायंगल्स को कंपेयर कर रहा हूँ, इन दोनों को। Okay, A B is equals to A C, ये क्या है, गिवन था ये तो। दूसरा एंगल ये वाला छोटा वाला A B P, angle A B P is equals to angle A C P, ये भी गिवन था।
और A P is equals to A P, ये क्या है, कॉमन है, तो हम कहेंगे triangle A B P is congruent to triangle A P C, दोनों कॉन्ग्रुएंट हो गए। तो हम कहेंगे जैसे ही कॉन्ग्रुएंट हो गए, so that angle B A P, B A P equal होगा P A C, angle P A C के, पी ए सी के, यानी ये छोटा वाला एंगल इस छोटे वाले के एंगल के बराबर होगा, किससे, सी पी सी टी से, ये सी पी सी टी से इसके इक्वल हो गया। ठीक है, अब ये दोनों एंगल इक्वल हो गए। अब जरा ध्यान से देखिए, वो कह रहा है, मतलब हमने प्रूफ किया कि ये दोनों एंगल इक्वल हो गए। ये दो एंगल बनाए किसने, इसी लाइन ने तो बनाए हैं, वरना पहले तो ये एक ही एंगल था, ये तो पहले एक ही एंगल था, इस लाइन ने इसको दो एंगल में डिवाइड किया है और बराबर भी किया है, तो मतलब ये लाइन ही तो है जो इनको बराबर बांट रही है। तो हम कहेंगे so that P A bisect angle A, ये प्रूव्ड हो गया, हैंस प्रूव्ड। और एंगल ए को ही उसने बी एस सी बोला है, तो आप इसमें कंफ्यूज ना हो, ये जो बी एस सी वाला एंगल है ये एंगल ए को ही बोल सकते हैं, आप एंगल ए भी बोल सकते हैं या बी एस सी भी बोल सकते हैं, आपकी इच्छा है। ओके, तो ये हो गया क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट, एट्थ क्वेश्चन भी। तो इसी के साथ ये एक्सरसाइज भी होती है फिनिश। तो आज के वीडियो में इतना ही करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे आगे के क्वेश्चंस। Thank you.